राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Vrat Vidhi Upay में सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम देखेंगे रक्षाबंधन स्पेशल थाली हम कैसे सजाएंगे, बहुत ही आसान तरीके से। और इस तरह से थाली सजाने के भाई के घर में सुख समृद्धि हमेशा रहती है। तो देखिए, कोई शुद्ध धातु से बना हुआ थाल एक ले ले और उसके ऊपर एक स्वास्तिक बना ले। फिर घी या तिल के तेल का एक दिया प्रज्वलित करे और एक धूप प्रज्वलित करे। कोई भी अनुष्ठान को जब हम करते हैं तो जितना शुद्ध सात्विकता के साथ करनी चाहिए। इसके बाद एक तांबे के लोटे में मैं थोड़ा सा पानी ले ली हूँ। शुद्धिकरण के लिए हमें ये पानी चाहिए होता है। इसके बाद थोड़ी सी दुर्वा घास मैंने यहाँ पे लिया है। दुर्वा घास लेते हैं, जो इस दुर्वा घास की मदद से हम पानी छिड़क के शुद्धिकरण करते हैं। थोड़ी सी फूल आप ले लें और चाहे तो गुलाब के फूल ले सकते हैं, जो भी फूल आपको अवेलेबल हो जाए वो फूल ले ले। टीका के लिए थोड़ी सी रोली ले ले और आप अगर कहीं हल्दी की भी प्रचलन होता है तो आपके यहाँ हल्दी भी लगाया जाता है तो हल्दी भी ले ले। अक्षत ले ले और ये देखिए राखी ले लीजिए। अगर आपका एक ही भाई है फिर भी आप दो या दो से ज़्यादा राखी रख लें, क्योंकि एक ही राखी रखना शुभ नहीं माना जाता है। आप चाहे तो इसी थाल में भगवान जी के लिए भी राखी रख सकते हैं। मैं कान्हा जी के लिए अलग से थाली सजाती हूँ। और देखिए इस प्रकार से इस तरह का जो था राखी होती है ना, इस तरह का राखी भी ले लीजिए। अगर ये राखियाँ जो होती है साल भर इसको हाथ में बांध के रख सकते हैं। एक नारियल आप ज़रूर ले लें, श्रीफल कहा जाता है, इसमें कलावा लपेट के और टीका करके फिर भाई के हाथ में ये नारियल दिया जाता है। बहुत ही शुभ माना जाता है और भाई को ये नारियल दान में दे दिया जाता है। तो देखिए इस तरह से आपको एक कलावा लेनी है। कलावा अगर आपको राखी नहीं मिलती है तो भाई और बहन दोनों आपस में अपने हाथ में कलावा बांध सकते हैं। और अगर भगवान के लिए आपको अलग से राखी नहीं मिलती है तो भी आप कलावा बांध सकते हैं। थोड़ी सी मिठाई ले लीजिए, जो भी मिठाई इस दिन घर में पकवान बनती है, जो भी मिठाई इस दिन उपलब्ध होती है। अभी मेरे पास यही मिठाई है तो मैंने यही मिठाई थाल में रखा है। आपके पास उस दिन जो भी पकवान बनेगा, जो भी मिठाई बनेगी, वो सारी चीज़ें आप थाल में ज़रूर ले लें। इसके बाद देखिए राखी के लिए मैंने अपने बेटे के लिए लेके आई हूँ। मेरे बेटी जो है मेरे बेटे को देंगे तो थोड़ा कपड़ा या गिफ्ट वगैरह, चॉकलेट जो भी आप देना चाहते हैं तो वो सारे चीज़ें आप उसी में ले लीजिए ताकि अपने भाई को आप गिफ्ट कर सकते। तो देखिए ये है पूरी राखी की थाली, इसी तरह से सजाना है। और अगर आप भगवान कन्हैया के लिए राखी की थाली सजाना चाहते हैं तो उनके लिए भी आप इसी तरह से राखी की थाली सजा सकते हैं। भगवान के लिए अलग से भी राखी आती है, राम राखी भी कहा जाता है इसको। राखी के समय बाज़ार में बहुत मात्रा में उपलब्ध होता है और अगर बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है तो कलावा से भी रक्षाबंधन का जो ये त्यौहार है वो आप मना सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताना, और अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।